तीन दिन सिर्फ दो ग्राम चूर्ण गर्म पानी के साथ और पूरी जिंदगी शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारिक नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जिसका यदि आप सिर्फ दो ग्राम की मात्रा में तीन दिन सेवन कर लेते हैं तब आपके शरीर की पूर्ण गंदगी साफ हो जाएगी, आपका शरीर बिल्कुल स्वस्थ बन जाएगा। आपको पूरी जिंदगी में कभी भी इन बड़े बड़े रोगों जैसे शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा नहीं होगा, क्योंकि आपका शरीर बिल्कुल शुद्ध हो जाएगा, आपका शरीर बिल्कुल साफ हो जाएगा। ये नुस्खा आपके pet ki safai कर देगा, आपकी आंतों की गंदगी को साफ कर देगा, आपके लीवर को सही कर देगा। इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। तो चलिए दोस्तों बताते हैं। दोस्तों हम बोलते हैं इसको शरीर शोधन चूर्ण। शरीर की संपूर्ण सफाई करने के लिए यह चूर्ण बहुत अधिक विशेष है। इस चूर्ण का उपयोग विशेष रूप से शरीर की संपूर्ण गंदगी को बाहर निकालने के लिए, आंतों की सफाई करने के लिए, पेट की सफाई करने के लिए, लीवर, तिल्ली, सूल एवं गर्भ के रोगों में बहुत अधिक किया जाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि के बारे में। दोस्तों आपको इस नुस्खे के लिए तीन सामग्री की आवश्यकता है। पहली है काला दाना। दोस्तों काले दाने को कृष्ण बीज के नाम से भी जाना जाता है। यह चाहिए आपको तीस ग्राम। यह आपको किसी भी नजदीकी पंसारी की शॉप से आसानी से मिल जाएगा, या मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी बाय कर सकते हैं। दूसरी सामग्री है सनाई, वो भी चाहिए आपको तीस ग्राम। और तीसरी सामग्री है kala namak, वो भी चाहिए आपको दस ग्राम। दोस्तों आपने करना क्या है, इन तीनों को अलग अलग कूटकर इनका बारीक पाउडर बना लेना है। जैसे कि ये हमने इन तीनों का पाउडर अलग अलग बना लिया। अब आपने इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और दोस्तों आपके शरीर को शुद्ध करने वाला शरीर शोधन चूर्ण रेडी हो गया है। यह चूर्ण कब्ज मिटाने और दस्त को खोलने में अचूक है। यह चूर्ण यकृत, प्लीहा, सूल और गर्भाशय के रोगों में भी दिया जाता है। इनके सिवा जिन रोगों में दवा देने से पहले पेट को बिल्कुल साफ करने की जरूरत होती है उसमें भी इसको आप दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है कि इससे आपको जो सारा गंध है वो ठोस रूप में शरीर से बाहर आता है, यानी कि आपको पतले दस्त नहीं लगते। अब बात आती है इसके सेवन की। दोस्तों इसकी सेवन की मात्रा दो ग्राम से लेकर पांच ग्राम तक की है, लेकिन आपने पहले दिन सिर्फ दो ग्राम का ही चूर्ण का सेवन करना है रात को सोते समय हल्के गर्म पानी के साथ, क्योंकि यदि आप पहले दिन दो ग्राम से अधिक इस चूर्ण को लेंगे तब आपको दस्त लग सकते हैं और इसको लेने से आपके पेट में हल्का सा दर्द भी हो सकता है, क्योंकि इस चूर्ण को लेने से यह आंतों में जमा गंद को खुरच खुरच कर बाहर निकालता है। इसलिए आपको हल्का दर्द हो सकता है, लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं। आप ऐसे कर सकते हैं, पहले दिन आप 2 ग्राम ले, दूसरे दिन आप 3 या 4 ग्राम ले और तीसरे दिन आप 5 ग्राम ले, यानी आपको सिर्फ 3 दिन लेना है और चौथे दिन इसका सेवन नहीं करना है। दोस्तों आपने हर महीने 3 दिन के लिए इस नुस्खे का सेवन करना है। यदि आप पूरी जिंदगी स्वस्थ रहना चाहते हैं, अपने शरीर को हर तरह की बीमारी से बचाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप भी इस चूर्ण का सेवन कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दीजिए और हर तरह की बीमारी से बचे रहिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।